दोस्तों, क्या आप भी फेसबुक के ऑल नोटिफिकेशन वन क्लिक में डिलीट करना चाहते हैं? दोस्तों, क्या आप भी फेसबुक के सभी नोटिफिकेशन एक साथ सेलेक्ट करके एक क्लिक में डिलीट करना चाहते हैं? तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों, फेसबुक पर हमें कई सारे नोटिफिकेशन आते हैं। कोई अगर हमें फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है तो नोटिफिकेशन आता है, कोई हमारी पोस्ट पर कमेंट करता है तो नोटिफिकेशन आता है। इस तरह से अलग-अलग कैटेगरी के नोटिफिकेशन हमें फेसबुक की तरफ से आते हैं। तो इसे दोस्तों आप बंद भी कर सकते हैं। अगर आप इन नोटिफिकेशन को बंद कर देंगे तो आपको नोटिफिकेशन को डिलीट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो पहले हम ये सीख लेते हैं कि फेसबुक के नोटिफिकेशन बंद कैसे करते हैं, उसके बाद हम सीखेंगे फेसबुक के नोटिफिकेशन डिलीट कैसे करते हैं। ठीक है, तो नोटिफिकेशन को बंद करने के लिए आपको अपनी प्रोफाइल पर आ जाना है, आपको ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। यहाँ पर आपको सेटिंग कुछ इस तरह से मिलेगी, आपको यहाँ पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो प्रेफरेंस वाले सेक्शन में आपको एक सेटिंग मिलेगी नोटिफिकेशंस, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर फेसबुक की अलग-अलग कैटेगरी के नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। किसी का बर्थडे रहता है तो नोटिफिकेशन आता है, ग्रुप में कुछ कोई पोस्ट करता है तो नोटिफिकेशन आता है। आपको अगर इस तरह से नोटिफिकेशन आपको आ रहे हैं तो आप यहाँ पर इन्हें ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूं कोई भी अगर मेरी पोस्ट पर कमेंट करे तो मुझे नोटिफिकेशन ना आए, तो यहां पर इसे ओपन करना है, यहां से बंद कर देना है। अगर मेल में आता है, एसएमएस पर आता है, तो इसे तीनों को यहां पर आप इस तरह से बंद कर सकते हैं। तो एक एक करके आप यहां पर सारे बंद कर सकते हैं। अगर आप सभी नोटिफिकेशन एक क्लिक में बंद करना चाहते हैं तो वो भी वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, फिलहाल यहां पर आप कस्टमाइज कर सकते हैं, कौन सा ऑन रखना है कौन सा ऑफ करना है वो आप यहां पर कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद नीचे में आपको यहां पर तीन सेटिंग मिलती है। अगर फेसबुक की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आते हैं पुश नोटिफिकेशन, तो आप यहां से बंद कर सकते हैं। अगर आपके मेल पर अगर फेसबुक की तरफ से नोटिफिकेशन आते हैं तो आप यहां से बंद करते हैं कर सकते हैं। अगर आपको एसएमएस आते हैं फेसबुक की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पर, तो यहां से आप इसे बंद कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आप बंद कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं फेसबुक का कोई भी नोटिफिकेशन ना आए, ऑल नोटिफिकेशन एक क्लिक में आप बंद करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? इसके लिए आपको बैक आ जाना है और आपको फेसबुक पर एक सेकंड के लिए दबाना है। इसके बाद यहां पर कुछ सेटिंग्स निकल कर आएगी। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप इन्फो, आपको ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी मैनेज नोटिफिकेशंस, आपको यहां पर मैनेज नोटिफिकेशंस पर क्लिक करना है। अब यहां पर ऊपर में अलाउ नोटिफिकेशन, ये सेटिंग ऑन है, बस आपको इसे ऑफ कर देना है। इसे ऑफ करने के बाद आपको बैक आ जाना है। तो दोस्तों इससे क्या होगा, फेसबुक के ऑल नोटिफिकेशन बंद हो जाएंगे, यानी कि फेसबुक की तरफ से आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा। ठीक है, अब इसके बाद यहां पर हम आते हैं कि ऑल नोटिफिकेशन को वन क्लिक में डिलीट कैसे करते हैं, वो भी यहां पर मैं आपको बता देता हूं।
यहाँ पर दोस्तों आना है आपको नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में, ठीक है। अब अगर आपको यहाँ से कोई नोटिफिकेशन डिलीट करना है सिंगल, तो वो मैं आपको बता देता हूं। आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, नीचे में आपको सेटिंग मिलेगी रिमूव this notification, आपको इस पर क्लिक कर देना है तो नोटिफिकेशन डिलीट हो जाएगा। इसी तरह से आपको यहाँ पर रिमूव कर देना है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑल सेलेक्ट करके डिलीट कैसे करेंगे वन क्लिक में। तो दोस्तों फिलहाल फेसबुक में ऐसी कोई भी सेटिंग नहीं है जिसकी मदद से आप ऑल नोटिफिकेशन को सेलेक्ट करके वन क्लिक में डिलीट कर पाए। फिलहाल फेसबुक की तरफ से अभी कोई भी सेटिंग नहीं मिलती है हमें, ठीक है। तो यहां पर आपको दोस्तों एक एक करके ही नोटिफिकेशन को रिमूव करना होगा, डिलीट करना होगा, कुछ इस तरह से जैसे कि मैं आपको बता रहा हूं। थ्री डॉट पर क्लिक करना है और नोटिफिकेशन को इस तरह से रिमूव कर देना है। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।